Hello everyone, good morning to all of you. Welcome to logicpathshala. आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे 24 और 25 दिसंबर के इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चंस। डेली current affairs का जो फ्रेंड्स Pdf है वो आप लोगों को मिल जाएगा Telegram group से logicpathshala16, जिसका लिंक आपको दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। सो चलिए फ्रेंड्स, आज के इस इंपॉर्टेंट सेशन को शुरू करते हैं एक मोटिवेशन कोट से। With the new day comes new strength and new thought. हर एक नया दिन देखिए आपके अंदर एक नई स्ट्रेंथ और नए थॉट्स को लेके आता है। तो उस अपनी नई स्ट्रेंथ और अपने नए थॉट्स को बिल्कुल वेस्ट ना करें, ज़ाया ना करें, उसको अच्छे से इस्तेमाल करें देखिए, और अपने दिन को प्रोडक्टिव बनाएं। तो आपने सुबह देखिए उठ के जो आपने टारगेट सेट किया उसको अपना कंप्लीट ज़रूर करें। अगर हर एक दिन आप हर एक दिन अगर आप छोटे-छोटे टारगेट्स को पूरा करते हैं ना, तो आप अपने मंजिल तक, अपनी मंजिल तक जो भी आपने अपने ड्रीम्स देखे हैं उनको आप लोग ज़रूर पूरा करेंगे और उस मंजिल तक आप लोग ज़रूर पहुंचेंगे। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डे की। तो सबसे पहले बात करते हैं नेशनल कंज्यूमर डे, जो कि कब मनाते हैं? 24 दिसंबर को मनाया जाता है नेशनल कंज्यूमर डे। इस दिन को मनाने का मेन पर्पस क्या होता है? To spread awareness about consumer rights and the power of the consumer, कि कंज्यूमर के जो अधिकार हैं और जो उनकी पावर है उसके बारे में अवेयरनेस को स्प्रेड करना ही इस दिन का मेन उद्देश्य है। इस दिन देखिए क्या हुआ था, 24 दिसंबर 1986 को कंज्यूमर प्रोटेक्शन बिल जो था वो पास हुआ था, इसलिए 24 दिसंबर को मनाया जाता है national consumer, uh, rights day. Further amendment, उसमें देखिए और अमेंडमेंट भी हुए थे बाद में 1991 में, फिर 1993 में, देन 2002 में, to make the consumer protection act more effective and consumer friendly. तो उस एक्ट को और भी ज़्यादा इफेक्टिव बनाने के लिए आगे उसमें अमेंडमेंट यानी संशोधन भी किए गए थे। अब ये तो नेशनल कंज्यूमर डे की बात थी। अगर बात करें वर्ल्ड कंज्यूमर राइट्स डे की, साथ में इस दिन को भी याद रखिएगा। अगर वर्ल्ड कंज्यूमर राइट्स डे पूछेंगे तो आपका आंसर होगा 15 मार्च, 15 मार्च को मनाते हैं। लेकिन जो नेशनल कंज्यूमर डे है ये आपका मनाया जाता है 24 दिसंबर को। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट डे है good governance day. Good governance day 25 December को मनाते हैं, याद रखिएगा गुड गवर्नेंस डे। अब देखिए इस दिन क्या होता है, फॉर्मर जो हमारे प्राइम मिनिस्टर थे अटल बिहारी वाजपेयी जी, उनकी होती है बर्थ एनिवर्सरी। तो अटल बिहारी वाजपेयी जी की बर्थ एनिवर्सरी के दिन ही मनाया जाता है good governance day. Okay friends, Atal Bihari Vajpayee ji 3 बार रहे थे हमारे नेशन के प्राइम मिनिस्टर। 1996 में सबसे पहली बार ये हमारी कंट्री के प्राइम मिनिस्टर चुने गए थे।
The government has been commemorating Good Governance Day every year since 2014. सबसे पहली बार 2014 में मनाया गया था ये दिन और तब से हर एक साल जो है ये दिन सेलिब्रेट किया जा रहा है। तो क्वेश्चन ये भी बन सकता है देखिए कि गुड गवर्नेंस जो डे है इस दिन किसकी बर्थ एनिवर्सरी होती है, तो इस तरह से भी क्वेश्चन को हमें ध्यान रखना है। अब आते हैं फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पे। पहला क्वेश्चन है which country will implement carbon border tax on iron, steel, aluminium, ceramics and cement from 2027। कौन सा देश 2027 से लोहा, स्टील, एल्यूमिनियम, सेरेमिक और सीमेंट पर कार्बन बॉर्डर जो टैक्स है इसे इम्प्लीमेंट करेगा, लागू करेगा? तो ये कौन सी कंट्री करेगी? United Kingdom. और कब से करेगी? 2027 से। सो यूरोपियन यूनियन के बाद अब यूनाइटेड किंगडम भी ने भी डिसाइड किया है कार्बन बॉर्डर टैक्स को लगाने के बारे में, उन्होंने भी डिसीजन लिया है। जो अमाउंट होगा ना टैक्स का कि भाई कितना टैक्स लगेगा, वो डिपेंड करेगा कि कितना जो है कार्बन एमिट हो रहा है, कितना जो है कार्बन एमिट है, उसका जो अमाउंट है उसके ऊपर डिपेंड करेगा कि आपके ऊपर टैक्स कितना लगेगा। सो याद रखिएगा फ्रेंड्स, यहाँ बात किसकी हो रही है? यूनाइटेड किंगडम की। यूनाइटेड किंगडम की बात करते हैं तो कैपिटल है यहाँ की लंदन, करेंसी है पाउंड स्टर्लिंग और यूके के प्राइम मिनिस्टर कौन है? ऋषि सुनक। अगला question, India has invited France President Emmanuel Macron as a chief guest for the January 26 Republic Day celebrations. This is the, uh, dash a French leader will be the chief guest at Republic Day celebrations in the national capital. अब की बार देखिए 26 जनवरी के लिए किसे इनवाइट किया गया as a chief guest? France के प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रोन को। और क्वेश्चन में देखिए थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से पूछा गया है कि किसी फ्रेंच लीडर का मतलब कितनी बार है कि फ्रेंच लीडर को एज अ चीफ गेस्ट जो है इनवाइट किया गया at a Republic Day celebration पे। तो राइट आंसर है यहाँ पे sixth time. This is the sixth time, छठी बार है कि फ्रेंच लीडर को इनवाइट किया गया है as a chief guest. Question direct भी आप लोगों से सिंपल तरीके से भी पूछा जा सकता है कि 26 जनवरी को किसे इनवाइट किया गया है as a chief guest. Simple answer है फ्रांस प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रोन को। मैक्रॉन से पहले देखिए फॉर्मर फ्रेंच प्राइम मिनिस्टर जो थे जैक्स चिराक, इनको इनवाइट किया गया था as a chief guest Republic Day celebration पे 1976 में, और उसके बाद इन्हें 1998 में भी इनवाइट किया गया। उसके बाद यहाँ के फॉर्मर प्रेसिडेंट्स रहे जैसे वेलरी गिस्कार्ड, इन्हें 1980 में इनवाइट किया गया। उसके बाद निकोल्स सरकोजी को 2008 में इनवाइट किया एंड फ्रैंक, फ्रैंकोइस होलांडे इनको इनवाइट किया गया था 2016 में। अब देखो ये ईयर आप लोगों से नहीं पूछेंगे, ज़्यादा बिल्कुल चिंता ना करें, आप लोग बस याद रखिए कि इस बार सिक्स्थ टाइम है कि फ्रांस के जो है लीडर को इनवाइट किया गया है इंडिया में एज अ चीफ गेस्ट के रूप में। अभी देखिए फ्रांस में बेस्टिल डे परेड हुई थी। बेस्टिल डे सेलिब्रेशन के दिन प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने इसमें पार्टिसिपेट किया था as the guest of honour. तो प्रेसिडेंट जो मैक्रॉन है यहाँ के, उन्होंने इनवाइट किया था मोदी जी को अपनी बेस्टिल डे सेलिब्रेशन की जो सेलिब्रेट करते हैं लोग, उसमें as a guest of honour उन्हें इनवाइट किया गया था। फ्रांस की बात करते हैं तो फ्रांस की कैपिटल है पेरिस। फ्रांस की यहाँ प्रेसिडेंट है इमैनुअल मैक्रॉन, प्राइम मिनिस्टर है यहाँ पे Elisabeth Borne. Next question, project Prayas has been launched by which organisation? तो प्रोजेक्ट जो प्रयास है उसे किस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा शुरू किया गया है? तो ये शुरू किया गया इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर माइग्रेशन। तो फ्रेंड्स आईओएम जो है इसके द्वारा शुरू किया गया है प्रोजेक्ट प्रयास। इसमें उन्होंने मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर के साथ में पार्टनरशिप भी की। यहाँ जो प्रोजेक्ट प्रयास है उसका पूरा नाम है promoting regular and assisted migration for youth and skilled professionals. ये जो प्रोजेक्ट है इसे लॉन्च किया गया है to facilitate safe, orderly and regular migration for Indian workers and student. वही जो इंडियन वर्कर जो स्टूडेंट्स हैं जो देखिए माइग्रेट होते हैं, मतलब प्रवास, प्रवासन की जो सुविधा है उनकी, वो सेफ़ हो सके, उसको अच्छे से सुव्यवस्थित बनाया जा सके, इसी पर्पज़ से प्रोजेक्ट जो प्रयास है इसे शुरू किया है किसने, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर माइग्रेशन ने। अब बात करते हैं इस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में, तो इसकी स्थापना हुई थी 1951 में, हेडक्वार्टर इसका है जेनेवा में, डायरेक्टर जनरल है इसके एमी पॉप। आईओएम का मेन पर्पस क्या होता है, देखिए मेन उद्देश्य क्या है इस ऑर्गेनाइजेशन का, to develop a road map for better coordination between state and central government. तो इसका लक्ष्य होता है स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट्स के बीच बेहतर समन्वय कोऑर्डिनेशन के लिए एक रोड मैप को डेवलप करना ही इस ऑर्गेनाइजेशन का मेन उद्देश्य होता है। नेक्स्ट है union minister Smriti Irani inaugurated the national programme on Anganwadi cum creche in which city. तो स्मृति ईरानी ने के शहर में आंगनवाड़ी सह क्रेच पर एक राष्ट्रीय कार्यक्रम का उद्घाटन किया। तो इस कार्यक्रम का उद्घाटन किसने किया, इस तरह से पूछेंगे तो आपका आंसर होगा स्मृति ईरानी ने। और अगर बात करते हैं कौन से शहर में किया, then answer होगा हमारा न्यू दिल्ली में जो है इस नेशनल प्रोग्राम का इनॉग्रेशन किया गया।
अब इस प्रोग्राम का क्या उद्देश्य था? तो इसका मेन पर्पस था सिक्स महीने और छः साल की जो बच्चे होते हैं उन छः महीने से लेके छः वर्ष की आयु के बच्चों के लिए सिक्योर और सेफ इन्वायरमेंट में उनको क्वालिटी क्रेच जो फैसिलिटीज़ हैं वो प्रोवाइड करना, उनको गुणवत्तापूर्ण क्रेच सुविधाएँ प्रदान करना ही इसका मेन उद्देश्य है। तो इसके लिए गवर्नमेंट प्लान भी कर रही है कि सत्रह हज़ार क्रेचेस जो हैं वो कंट्री में ओपन किए जाएंगे इस फैसिलिटी को प्रोवाइड करने के लिए। तो इसी पर नेशनल प्रोग्राम हुआ था जिसको इनॉग्रेट किया था स्मृति ईरानी ने, और कौन से शहर में किया था इन्होंने? न्यू दिल्ली में। Next question, which state government has lifted liquor ban in the GIFT City? तो किस राज्य सरकार ने गिफ्ट सिटी में जो शराब प्रतिबंध है इसे हटा दिया है? तो इसे हटाया है, देखिए गिफ्ट सिटी से आप समझ जाएंगे कि ये किसकी बात हो रही है, गुजरात स्टेट की। तो गुजरात स्टेट ने जो है अपनी गिफ्ट सिटी में जो लिक्विड बैन था उसको हटा दिया है, शराब प्रतिबंध को हटा दिया। लिक्विड एक्सेस जो परमिट है वो दिए जाएंगे owners and employees of companies in GIFT City. तो गिफ्ट सिटी में जो कंपनीज़ के ऑनर हैं और जो वहाँ के एम्प्लॉयज़ हैं उनको जो है ये परमिट यानी जो लिक्विड एक्सेस परमिट है ये दिए जाएंगे। कंपनियां जो हैं देखिए can authorise visitors with temporary permits for drinking. तो ड्रिंकिंग के लिए जो कंपनियां हैं वो टेम्पररी जो परमिट्स हैं उनके साथ कंपनी जो है ऑथराइज कर सकती है विजिटर्स के लिए। तो यहाँ पे याद रखिएगा किसने किया है, गुजरात गवर्नमेंट ने। गुजरात की बात करें, गुजरात की कैपिटल गांधीनगर है, सीएम है भूपेंद्र पटेल, गवर्नर है आचार्य देवव्रत। गुजरात के इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क में है Gir forest national park, black buck national park, Vansda national park, gulf Kutch marine national park. यहाँ के इंपॉर्टेंट डैम्स में है देखिए सरदार सरोवर डैम, ये नर्मदा रिवर पे बना है। उसके बाद है उकाई डैम जो कि है ताप्ती रिवर पे। कदाना डैम जो है फ्रेंड्स ये बना है माही रिवर पे। गुजरात से बात करते हैं कुछ और इम्पॉर्टेंट न्यूज़ की। तो देखिए गुजरात ने जो घोल फिश है उसको as a state fish declare किया। इसके अलावा गुजरात सरकार ने शुरू की थी सिंह सूचना वेब एप्लीकेशन। नेक्स्ट क्या देखिएगा, गुजरात जो है गुजरात ने कंट्री का पहला सैटेलाइट नेटवर्क पोर्टल साइट को स्टार्ट किया। नेक्स्ट गुजरात गवर्नमेंट ने शुरू की देखिए तरंग मेल सर्विस को, ताकि जो पार्सल्स और मेल हैं उनको सी रूट के थ्रू डिलीवर किया जा सके। इसके अलावा प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने मिशन लाइफ मूवमेंट जो है इसे शुरू किया गुजरात के शहर केवड़िया में। गुजरात में मोदी जी ने मिशन स्कूल ऑफ एक्सीलेंस को भी स्टार्ट किया था। नेक्स्ट याद रखेंगे गुजरात गवर्नमेंट ने गो ग्रीन ऐप स्कीम शुरू करी थी। नेक्स्ट याद रखेंगे वतन प्रेम योजना भी यहाँ पे शुरू की गई थी। गुजरात में सक्सेसफुली गुजरात में बालिका पंचायत जो है इसको सक्सेसफुली किया गया था कुनरिया विलेज में। तो ये हमारी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है गुजरात स्टेट से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, government of India has sign an agreement with Asian Development Bank to get a hundred million US dollar loan to improve urban services and tourism facility in which state. तो किस स्टेट में शहरी सेवा और पर्यटन सुविधाओं में सुधार करने के लिए अभी एडीबी से लोन लिया है, कितना? हंड्रेड मिलियन डॉलर का। तो ये किस स्टेट के लिए लिया गया है? तो याद रखिएगा फ्रेंड्स, त्रिपुरा स्टेट के लिए। इसका मेन पर्पस क्या होगा कि इस लोन को यूज़ किया जाएगा वहाँ पे जो अर्बन सर्विसेज हैं, वहाँ की जो टूरिज्म फैसिलिटी है उसको सुधार करने के लिए, उसको इम्प्रूव करने के लिए इस लोन को यूज़ किया जाएगा। त्रिपुरा की बात करें, कैपिटल है अगरतला, सीएम है माणिक साहा और यहाँ के गवर्नर कौन है? Indrasen Reddy. Next question, Sandeep Batra has been reappointed as the executive director of which bank? तो संदीप बत्रा जो है किस बैंक के जो हैं ये कार्यकारी निदेशक के रूप में इन्हें दोबारा से देखिए नियुक्त किया गया है। तो दोबारा से रीअपॉइंट हुए हैं ये आईसीआईसीआई बैंक के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर। आईसीआईसीआई बैंक का पूरा नाम है industrial credit and investment corporation of India bank. इसकी स्थापना हुई 1994 में, हेडक्वार्टर इसका मुंबई में है। एमडी सीईओ हैं संदीप बख्शी और टैगलाइन क्या है इसकी? हम हैं ना ख्याल आपका। कुछ और अपॉइंटमेंट्स की बात करते हैं जो कि बैंकिंग सेक्टर से रिलेटेड हैं। देखिए तो अभी इंडीफी टेक्नोलॉजीज़ के सीईओ कौन बने? Sangram Singh. Max life insurance के चेयरमैन बने हैं राजीव आनंद, इन्होंने रिप्लेस किया है अनालिजित सिंह को। इसके अलावा executive director of insolvency and bankruptcy board of India, तो इसके एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर कौन बने? Jitesh John. Next one State Bank of India के मैनेजिंग डायरेक्टर बनी हैं Vinay M Tones. Next question है, who has been appointed as the director of the National High Speed Rail Corporation Limited. So यहाँ बात करें N H S R C L, इसका पूरा नाम ध्यान रखना, National High Speed Rail Corporation Limited. तो इसके अभी निदेशक यानी डायरेक्टर के रूप में अपॉइंट किया गया है किसे? प्रमोद शर्मा को। N H S R C L जो है ये एक इम्प्लीमेंटेशन एजेंसी है जो कि इंडिया में हाई स्पीड जो रेल प्रोजेक्ट्स हैं उनके ऊपर ये वर्क करती है। प्रमोद शर्मा जो है institution of railway signal engineers officer हैं 1989 बैच की।
Next question, which company has been conferred with the prestigious National Energy Conservation Award 2023? किस कंपनी को प्रतिष्ठित राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये ऑनर दिया गया है किस कंपनी को? कंपनी का नाम है क्रॉम्पटन। क्रॉम्पटन कंपनी है जो कि इंडिया की एक कंज्यूमर इलेक्ट्रिकल कंपनी है जिसको ऑनर किया गया है नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन अवार्ड से। ये जो ऑनर है ये दिया गया है honourable president of India Draupadi Murmu और मिनिस्ट्री ऑफ पावर। तो मिनिस्ट्री ऑफ पावर और जो इंडिया के प्रेसिडेंट हैं द्रौपदी मुर्मू, उनके द्वारा जो है उनके माध्यम से ये जो ऑनर है वो दिया गया है। इसी के साथ बात करें कुछ और अवार्ड्स के बारे में तो देखिए लीक एरिक्सन ल्यूनर प्राइज़, ये प्राइज़ मिला है इसरो के चंद्रयान थ्री मून मिशन के लिए, ये, ये प्राइज़ इसरो को मिला है। Bhutan national order of merit gold medal किसे मिला? डॉक्टर पूनम खेत्रपाल सिंह को। प्रेस्टिजियस इंटरनेशनल डॉक्टरेट ये मिला है डॉक्टर नितिन मोहन लाल को। नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन अवार्ड से सम्मानित किया गया है रिलायंस निप्पन लाइफ इंश्योरेंस को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following state will host the sixth edition of Khelo India Youth Games in January 2024? तो जनवरी 2024 में होंगे देखिए खेलो इंडिया यूथ गेम्स, और इसका होगा इस बार कौन सा एडिशन? याद रखिएगा सिक्स्थ एडिशन। कौन सा स्टेट जो है इसे होस्ट करेगा? तो इसकी सिक्स्थ एडिशन को फ्रेंड्स होस्ट करेगा कौन सा स्टेट? याद रखिएगा तमिलनाडु। तमिलनाडु में इस बार गेम्स होंगे और ये ज़रूर याद रखेंगे ये होगा इस बार का सिक्स्थ एडिशन। सो फ्रेंड्स जो मिनिस्टर हैं यूथ अफेयर्स और स्पोर्ट्स मिनिस्टर हैं अनुराग सिंह ठाकुर, उन्होंने खेलो इंडिया यूथ गेम्स का ऑफिशियल जो लोगो है उसकी jersey, mascot, torch, theme song, तो इन सभी को जो है उन्होंने लॉन्च किया तमिलनाडु चेन्नई में। छठा एडिशन खेला जाएगा 19 जनवरी से लेके 31 जनवरी 2024 तक। तो फ्रेंड्स यहाँ हमारे क्वेश्चंस हो गए कंप्लीट। अब बात करते हैं Static GK के क्वेश्चंस की। पहला क्वेश्चन देखिए, where is the Kandariya Mahadev temple located? तो जो कंदरिया महादेव मंदिर है ये मंदिर जो है कहाँ पे लोकेटेड है? तो इसकी लोकेशन याद रखिएगा फ्रेंड्स खजुराहो। खजुराहो मध्य प्रदेश में है, वहाँ पे लोकेटेड है Kandariya Mahadev temple. Next question, with which of the following musical instruments was the musician Bismillah Khan associated? तो बिस्मिल्लाह खान जो है इनका संबंध किस म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट से है? तो ये जो है फेमस शहनाई प्लेयर, भाई शहनाई के फेमस म्यूजिशियन है बिस्मिल्लाह खान, इनका नाम याद रखिएगा। इस बार ऐसे ही देखिए जो ग्रेट म्यूजिशियन होते हैं ना, उनके इंस्ट्रूमेंट पूछ लेती हैं। इस पर हमने आपको एक वीडियो प्रोवाइड कर रखी है, Static GK के playlist में आपको वो वीडियो मिल जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the word Satyameva Jayate on the state emblem has been taken from which Upanishad? Satyameva Jayate जो शब्द है ये किस उपनिषद से लिया गया है? तो ये लिया गया है मुंडका उपनिषद से। ओके फ्रेंड्स, याद रखिएगा मुंडका उपनिषद से ये शब्द लिया गया है। Next question, the famous Chinese travel Hiuen Tsang visited India during which emperor's reign? Famous चीनी यात्री हेनसांग जो है किस सम्राट के शासनकाल के दौरान उन्होंने भारत का दौरा किया था? तो ये भारत का दौरा किया था उन्होंने हर्षवर्धन के शासनकाल में। Next question, pH value of human blood is dash. जो ह्यूमन ब्लड है, मानव रक्त है, उसका पीएच मान कितना होता है? तो उसकी पीएच वैल्यू होती है 7.4। ऐसी ही अगर हम बात करें देखिए कुछ और की, जैसे मिल्क की, मिल्क की पीएच वैल्यू होती है 6.8। ह्यूमन सलाइवा की बात करें, इसकी पीएच वैल्यू होती है 6.4। इसके अलावा फ्रेंड्स लेमन जूस की बात करते हैं, लेमन जूस की पीएच वैल्यू होती है 2.2 और जो लाइम वाटर होता है, लाइम वाटर की पीएच वैल्यू कितनी होती है 10.5। ये एग्जाम में ऐसे ही डायरेक्टली पूछ लेते हैं, किसी का भी नाम देके उसकी पीएच वैल्यू आप लोगों से पूछी जा सकती है। तो यहाँ फ्रेंड्स हमारे क्वेश्चंस भी कंप्लीट हो गए हैं। अब बात करते हैं रिवीजन की। तो पहला क्वेश्चन देखिए, Tibetan spiritual leader Dalai Lama has inaugurated the 3-day international Sangha forum in which city? तो 3 दिन का जो अंतर्राष्ट्रीय संघ फोरम है इसका उद्घाटन इन्होंने किस शहर में किया? बोधगया में। Next question, scientist discovered volcanic activity over a plain called the Elysium Planitia. ये कौन से प्लैनेट पे लोकेटेड है? तो एसिलियम जो है इस नामक मैदान पर अभी ज्वालामुखी गतिविधि की खोज की है साइंटिस्ट ने, और ये है कौन से प्लैनेट पे? मार्स पे। नेक्स्ट देखिए, by which year does the government of India, जिन्होंने उद्देश्य रखा है न्यूक्लियर पावर कैपेसिटी को बढ़ाने का, 7,480 मेगावाट से बढ़ाकर किया जाएगा इसे 22,480 मेगावाट, और इसका लक्ष्य रखा है कब तक? 2032 तक। Next question, ministry of textile जिन्होंने लॉन्च किया है पार्ट मेट्रो एप्लीकेशन। तो पार्ट मेट्रो जो एप्लीकेशन है ये लॉन्च की गई है किसके लिए? जूट फार्मर्स के लिए। नेक्स्ट है देखिए, former chair of the national commission for women and Padma Bhushan awardee doctor V Mohini Giri passed away recently. कौन सी ईयर में इनको पद्म भूषण अवार्ड मिला? तो पद्म भूषण अवार्ड इन्हें मिला था 2007 में।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के अगले नए प्रेसिडेंट कौन चुने गए हैं? सो नए प्रेसिडेंट चुने गए हैं संजय सिंह, और संजय सिंह जो है इन्होंने रिप्लेस किया है बृजभूषण शरण सिंह को। Next question, UNESCO has awarded the highest honour जो कि है award of excellence to Rambagh gate. तो रामबाग गेट जो है इसे सर्वोच्च सम्मान जो है अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस से सम्मानित किया गया है। कहाँ पे है ये लोकेटेड? तो ये है कहाँ? पंजाब में। Next question, who has been awarded Bhutan's National Order of Merit Gold Medal for her distinguished services to the country? Bhutan के National Order of Merit Gold Medal से सम्मानित किया गया है किसे? डॉक्टर पूनम खेत्रपाल सिंह को। Next question, Sukrita Paul Kumar has won the which edition of the Rabindranath Tagore literary prize? तो सुकृता पॉल कुमार जो है इन्होंने जीता है रविंद्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार। इसका कौन सा एडिशन जीता इन्होंने? तो याद रखिएगा इसका जीता है सिक्स्थ एडिशन, और ये अवार्ड उन्हें मिला है उनकी book salt and pepper selected poem, ये इनकी बुक का टाइटल है जिसके लिए उन्हें ये प्राइज़ मिला है। सो फ्रेंड्स, कंप्लीट हो गए हैं हमारे सभी आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अब बात करते हैं टेस्ट के क्वेश्चन की। तो पहला क्वेश्चन देखिए, Which IIT has partnered with Kotak Mahindra Bank Limited to launch of the Kotak School of Sustainability? तो फ्रेंड्स यहाँ बात कर, यहाँ पूछा गया है कि किस आईआईटी के साथ में जो है ये पार्टनरशिप की गई है। सेकंड क्वेश्चन है देखिए, which IIT, which country will impose green tax on air passengers from 2025? 2025 से कौन सा देश जो है हवाई यात्रियों पर ग्रीन टैक्स लगाएगा? तो ये हैं दो क्वेश्चन, इनके आंसर फ्रेंड्स आप लोग हमें बताएं कमेंट बॉक्स में। इसी के साथ फ्रेंड डेली करंट अफेयर का सेशन यहाँ पे होता है कंप्लीट। फ्रेंड्स अगर आप हमारे चैनल को कुछ भी कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं अपने दिल से तो आप यहाँ से हमें कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। तो ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो में फिर आप लोगों से मिलेंगे। Till then bye bye, take care, have a good day, thank you so much for watching this video.